C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा पाँच की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का दूसरा पाठ, कहानी saperon ki, पृष्ठ पंद्रह। मैं हूँ आर्यनाथ। तुम्हें जानकर हैरानी होगी कि मैं ऐसा कुछ कर सकता हूँ जो तुम में से शायद ही कोई कर सकता हो। जानते हो क्या? मैं been बजा सकता हूँ। हो गए ना हैरान? हाँ, मैं सांपों को अपनी been की धुरी पर नचा सकता हूँ। यह कला मैंने अपने लोगों से सीखी है। हमारे लोगों को कालबेलिया कहते हैं। मेरे दादा रोशन नाथ जी हमारी जाति में बहुत मशहूर थे। वे बहुत आसानी से खतरनाक और जहरीले सांपों को पकड़ लेते थे। वे मुझे कई बार अपने बीते दिनों के kisse अभी भी सुनाते हैं। आओ तुम भी सुनो उनकी कहानी, उन्हीं की ज़बानी। पृष्ठ सोलह। यादें दादाजी की। मेरे दादा परदादा सभी सपेरे थे। हमारी ज़िंदगी सांपों से ही जुड़ी रही। कंधे पर कांवड़ जैसी पिटारी लटकाए हम एक गांव से दूसरे गांव में घूमते। हम जहां भी जाते हमें देखकर लोगों की भीड़ इकट्ठी हो जाती। फिर हम पिटारी में रखी बांस की टोकरी में से निकालते अपने प्यारे saanp। सांपों का नाच देखने के बाद भी लोग वहीं रुके रहते। उन्हें पता होता कि हमारे टिन के डिब्बे में उनके कई रोगों की दवा होगी। ये सभी जड़ी बूटियां हम जंगल से इकट्ठी करते। मैंने भी यह सब अपने दादाजी से सीखा। मुझे लगता कि जहां डॉक्टर नहीं है वहां भी मैं अपनी दवाइयों से लोगों की कुछ मदद कर पाता। दवाइयों के बदले कभी लोग हमें अनाज दे देते तो कभी पैसे। बस इसी तरह गुजर बसर हो जाती। कई बार मुझे ऐसे घरों में भी बुलाया जाता जहां किसी को saanp ने काटा हो। तब मैं saanp के डंक के निशान से यह जानने की कोशिश करता कि किस saanp ने काटा है। उसे मैं saanp के काटने की दवा देता। पर मैं हमेशा समय पर नहीं पहुंच पाया हूँ। जानते हो ना, कुछ saanp ऐसे भी होते हैं जिनके काटते ही जान चली जाती है। पर ज़्यादातर saanp जहरीले नहीं होते। कभी-कभी जब कोई किसान saanp saanp चिल्लाता हुआ भागा आता, तब मैं ही उस saanp को पकड़ता। आखिरकार मैं बचपन से ही saanp पकड़ना जानता हूँ।
पृष्ठ सत्रह। वे बहुत बढ़िया दिन थे। लोगों की हम बहुत मदद कर पाते थे। लोग भी हमारी बहुत इज़्ज़त करते थे। आजकल की तरह नहीं था। अब तो मनोरंजन के लिए ज़्यादातर लोग टीवी देखते हैं। जब मैं बड़ा हुआ तो मेरे पिताजी ने मुझे saanp के डसने वाले दांत निकालने सिखाए। जहरीले saanp की जहर की नली बंद करना भी सिखाया। बताओ, क्या तुमने कभी किसी को been बजाते देखा है? कहाँ? क्या तुमने कभी saanp देखा है? कहाँ? क्या तुम्हें उससे डर लगा? क्यों? तुम्हें क्या लगता है, सभी saanp जहरीले होते हैं? तुमने पिछले पाठ में पढ़ा कि saanp के बाहरी कान नहीं होते। सोचो, क्या वह been की धुन सुन पाता होगा? या फिर been के हिलने से ही वह नाचता होगा? पृष्ठ अठारह। अब हम क्या करें? आर्यनाथ, तुम्हारे पिताजी बहुत छोटी उम्र से ही मेरे साथ गांव-गांव घूमा करते थे। उन्होंने been बजाना अपने आप ही सीख लिया था। आज की सोचूं तो बहुत परेशानी होती है। सरकार ने कानून बना दिया है कि ना तो कोई जंगली जानवरों को पकड़ सकता है और ना ही उन्हें अपने पास रख सकता है। कुछ लोग जानवरों को मारते हैं और उनकी खाल ऊँचे दामों में बेचते हैं, इसीलिए ऐसा कानून बनाया गया। पर ऐसे कानून बनाने से हमारी रोजी रोटी का क्या होगा? हम सपेरों ने कभी भी saanp को नहीं मारा, ना ही कभी उनकी खाल बेची। कुछ लोग कहते हैं कि हम सांपों को बुरी हालत में रखते हैं। चाहते तो हम भी सांपों को मारकर खूब पैसा कमा सकते थे, तब हमारी ज़िंदगी इतनी मुश्किल भरी ना होती। सांपों को मारने की बात तो दूर, ये तो हमारी पूंजी हैं जो हम अपनी आने वाली पीढ़ी को सौंपते हैं। सांपों को तो हम अपनी बेटियों को शादी में तोहफे के रूप में भी देते हैं। हमारे कालबेलिया नाच में भी saanp जैसी मुद्राएँ होती हैं। आर्यनाथ, तुम्हें अपने लिए अलग तरह की ज़िंदगी सोचनी पड़ेगी। तुम भी अपने पिताजी की तरह been बजाने में माहिर हो। तुम अपने साथियों के साथ मिलकर एक been पार्टी बनाकर लोगों का मनोरंजन कर सकते हो। पर तुम पीढ़ियों से मिले सांपों के इस ज्ञान को व्यर्थ न गंवाना।
तुम शहरों और गांवों के बच्चों को बताना कि सांपों से ना तो डरने की ज़रूरत है और ना ही नफरत करने की। उन्हें सिखाना कि कैसे जहरीले सांपों को पहचानना है। उन्हें यह भी बताना कि saanp तो किसान के दोस्त हैं। saanp ना हो तो खेतों में फ़सलों को चूहों से कौन बचाएगा? अब तुम उन सभी बच्चों को मेरी ये कहानी सुनाना। अपनी ज़िंदगी की एक नई कहानी भी बनाना, अपने पोते पोती को सुनाने के लिए। कहानी saperon ki। अभी आप सुन रहे थे कक्षा पाँच की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का दूसरा पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.